नमस्कार दोस्तों जरूरी बात इसलिए ये एहम वीडियो आपको याद होगा राम रहीम का कांट साल बर डिर साल पहले की बात है एबी पी न्यूज ने बढ़ चल कर दिखाया था ढुमाना हमारे सूत्र खबर दे रहे है जेल के अंदर से की दस साल की सजा दी गई है उसके कुछ महीने में पहले रामपाल बाबा है हर्याना में उनके खिलाफ एबी पी न्यूज ने दिखाया था धोंगी बाबा रामपाल, हर्याना के इस पाखंडी बाबा को अदालत ने सुनाई है उम्नुकैद की सजा और उसके कुछ एक नेर साल दो साल पहले आसाराम बापु का एक मामला सामने आया था जिसको भी एबी पी न्यूज ने बढ़ चड़कर दिखाया था उन दिनों में एबी पी न्यूज बें काम नहीं करता था लेकिन एबी पी न्यूज की ओकवरेट भी बहुत शांदार थी और आसाराम बापु अज़गराज जेल में है तो वो मीडिया के प्रेशर की वज़े से ही है तो एबी पी न्यूज का ये काम है मीडिया का ये काम है कि उसकी गलती को सामने लेकर आना मौलाना साद का नाम आपने सुना होगा तब्लीगी जमात दिल्ली वाली निजामुद्दीन वाली मरकस जहां से हजारों की संख्या में लोग निकले कोरोना से सस्पेक्ट थे कुछ कोरोना पॉजिटिव थे और हजारों की संख्या में ये लोग देश भर में फैल गए और कोरोना से आज की तारिक में बहुत बड़ी वज़े कोरोना फैलने की ये तब्लीगी जमात के ये लोग ही है ये बाशिंद़ी है तो जब मुलाना साथ पे आप टिपड़ी करेंगे तो कुछ मुस्लिम मुलाना ये पेंट करने की कोशिश कर रहे हैं कि मैं मेरी साथी रूबिका पर एक कुछ और एंकर कलीक्स जो दूसरे चैनलों में काम करते हैं वो मुसल्मानों के खिलाफ है मैं ये कहना चाहता हूँ इन मुलाना कादरी से इनका पहले आप पहले इनका धमकी सुनिए जो ये सर्याम हमको धमकी देते हैं कि टीवी एंकर्स टीवी रिपोर्टर्स जो हैं वो मुसल्मानों को गाली देते हैं और एबी पी नियूस के जितने एंकर्स है मैं उन तमाम को कह रहा हूँ मौलाना साथ जो अमीरे तबलीगी जमात है उनको जो अरे तूरे से जो तुम मुखातिब हो रहे हो मैं तुम लोगों को वार्निंग दे रहा हूँ कि मजभी रहनुमाओं के मतालिख इस खिसम की कोई जबान इस्तेमाल करने की जरूरत नहीं है और मैं फिर एक बार अरनाद को स्वामी को रुबीका को और जितने भी रोही सरदनार और वो सुमी तवस्ती ये जितने लोग है मैं समाम को ये बात कह रहा हूँ कि बेवज़ा मुसल्मानों के खिलाब में ट्रायल चलाने की कोशिश मत करो तुम लोग मीडिया हूज में बैट कर समझ रहे हो कि तुम जो चाहे बकवात कर सकते हो अगर ये तुम समझ रहे हो तो घलस समझ रहे हो जिस दिन भी हम अपने पे आ जाएंगे तो फिर तुमें चैंसर रहने नहीं देंगे ये बात को याद रख लो और हम जमूरी अंदाज में तुम्हारा मुखाबला करेंगे कोट में तुमें खीचेंगे जिस हिसाब की तुम लोग हरकत कर रहे हो मौलाना साद मतलब इसलाम नहीं है तबलीकी जमात का मतलब पूरा मुस्लिम धर्म नहीं है मैं ये कादरी साब को बोल देना चाहरा हूँ कि आप ये पेंट ना करें कि हम पूरे के पूरे मुसल्मानों के खिलाफ रहे हैं कम से कम एबी पी नियूस के बारे में मैं ये बहुत जिम्मदारी से बोल सकता हूँ मौलाना साद को खलनायक क्यों बुला कोरुना का खलनायक इसलिए बोला कि उसने सोशल डिस्टेंसिंग यसी बात की मुखालफ है थी कोरुना से लड़ने में लॉकडाउन सोशल डिस्टेंसिंग और परस्नल हाईजीन ये तीन इंपॉर्टेंट हतियार है और वो मौलाना साद अपनी तकरीर में ये जानते हुए कि कोरुना दुनिया भर में फैल रहा है वो मौलाना साद पूरे तरीके से ये कहता है ये भढ़काता है जमात की लोगों को जो अलग अलग जगे जाकर मुस्लिम धर्म का प्रचार करेंगे अलग अलग अलाकों में जाएंगे ये कहता है कि इस महामारी का हववा क्रियेट किया जा रहा है दरसल ये लोग मुसल्मानों के खिलाफ है मुसल्मान जो एक ठाली में खाता है जो महब्बत से रहता है आसपास बैठता है ये उसको दूर करना चाहते है सोशल लिस्टेंसिंग के बाने में तो मौलाना साच जैसा व्यक्ति जिसके हजारों लाखों करोडों फॉलोर रहे होंगे दुनिया भर के लोग सुनने आए उसको जमात में उस जोड में और उसमें वो ऐसी बेतुकी बाते करेगा ऐसी विवादित बाते कहेगा तो कौन सा मीडिया हाउस उस पे आके मुन लेग यह की नहीं सूचल लिस्रोंसींग फेल है गले मिलने से चिपटने से और हाथ बनाने से हाथ चूमने से कोरुना नहीं फ़ेलेगा आप व ज्ञानिक तो हैं नहीं साइंटिस तो हैं आप तो एक मौलाना हैं आप तो किवल लोगों को भाशर देना जानते हैं विज्ञान आपने पढ़ा भी है कि नहीं मुझे पता नहीं और अगर विज्ञान पढ़ा तब भी ऐसी बाते कर रहे तो और बड़ा जुर्म आप कर रहे हैं तो उस मौलाना साथ को अगर मीडिया एबी पी न्यूस मैं या मेरी साथी रूबी का आइना दिखाते हैं उसकी गलती पर बोलते हैं कि आप ये गलत कर रहे हैं आपकी वजह से आज कोरोना पूरे हिंदूस्तान में फैल रहा है तो क्या गलत करते हैं हमरी कोई परस्तली खंदक थोड़ी है उनके साथ मौलाना स तरह क्याशात कौन है उसकेफाद उनके वारे में ध्यकर किया गया तो उनकी रसूप उनके रुथ्बश्वे का पता लगा तो एक रसुपदार व्यक्ती रुथ्थ ब्यक्ति जिसकि हजारों लाखों कि संख्यावे फॉल्वर है वह तिस तरह कि बेटुकी बातें करेगा तो मीडियांग पंतर के बैठ रहे हैं और पाकादा पुलिस में केस किया उनके खिलाब मगदमा दर्ज हो गया है दुनिया को कह रहे थे तक्रीर में कि हमको अलग-अलग करने की साधिश है अब खुद कॉर्णटीन में बैठे हुए हैं एकांतवास कर रहे हैं डर हैं उनको क को कोड माना कोरूना हो जमुकश्मीर से लेकर अंद्रबान एक को बार तक रांची से लेकर और राजस्तान तक जब चारों तरफ कोरुना के जमात के लोग उन्हें फेला दिया हो तो मीडिया उसको अंडरलाइन नहीं करेगा हम किसी से निरत जनाब जो गलती करेगा मैं उसको दिखाऊंगा और मौलाना कादरी को जब यही सवाल हमने पूछा तो कैसे बिल बिला रहे हैं आज की रिकॉर्डिक है यह इसको देखिये जरा मैं रूबिका और शोबना ने एक साथ मिलकर मौलाना कादरी जो कि अरनी जो कहा था मीडिया के लिए हम खलत कि लिए और मेरे जुबले से तकलीफ हुई है तो मैं भाहिष्येते मुसल्मान किसी को तकलीफ देना नहीं चाहता हूं और आप ल्हुगों को तक्लीफ के लिए मैं अप लोग को मैं नही दो को इंकर जीए मैं मैं यह बहूंगिं यह बाद हो गई मैं एक बैटिया के बूसल में अब यह इसलिए भी अंडरलाइन करना चाहरा हूं कादरी साब के जैसे उन तमाम लोगों को मैं बताना चाहता हूं कि योगी आधितिनाथ ने जब नवरात्रे के वक्त में अयोध्या में जब रामलला की मूर्तिया शिफ्ट ह भी दिखाया था और यह बताया था कि सोशल डिस्टेंसिंग की पूरी तरीके से माखौल उड़ाया जा रहा है योध्या में पंकर जहां दो तस्वीरे सामने हैं योगी आधितना सोशल डिस्टेंसिंग का पालन नहीं करते हुए दिख रहे हैं चिंता जनक है यह बात चुने गए कबलनात की सरकार गिरने के बाद तो वहां पर बीजेपी के नेताओं ने हाथ में हाथ पकड़कर ऐसे हावा में दिखाए तो हमने तब भी कहा कि प्रधानमंति एक दिन पहले कहा है कि देश लॉकडाउन में जा रहा है सोशल डिस्टेंसिंग एकमा तरीका है बीजेपी के नेता ये क्या कर रहे है माध्यप्रदेश की एक तस्वीर दिखाते हैं जहां बीजेपी विधायक दल की बैठक हुई लेकिन जैसे ही शिवराज को विधायक दल का नेता चुना गया सब एक साथ एक दूसरे का हाथ पकड़कर खड़े हो गया यहालत तब है जब माध्यप्रदेश में कोरोना संक्रमित लोगों की संख्या छै हो गई है मेरा तो काम है जहां खामिया है जहां गलतिया है उसको दिखाना उसको अंडरलाइन करना वह काल मैं भी कर रहा हूं एब भी निउस भी कर रही है इसी तरीके से बीजेपी की एक महिला नेता है आज सुपे मंजु तिवारी बलरामपूर में उत्तरप्रदेश के बलरामपूर में जिलात ध्यक्ष है वो कल जब दिवाली मनाई जा रही थी लॉकडाउन की दिवाली तो वह फाइरिंग कर रही थी वह ख़बर अमने दिखाई बड़ी ख़बर आ रही है दरसल बीजेप मंजु तिवारी को लाइव लिया मैंने फोन पे तो उन्होंने बाका था पहली लाइन में माफी मांगी ना गल्ती तो मुझे हुए बहुत बड़ी गल्ती हुए है ना मैं आपनी गल्ती एक्षब कर रहे हूं अगर मीडिया उसको नजर अंदास कर देता तो क्या मंजु त करती आज इनको अजनकों के तमाम पदों से फटा दिया गया है तो यह सिर्व इसलिए सब्बा हुआ कि मीडिया ने इसको अंडरलाइन किया तो मौलाना कादरी आप चाहे कितनी धंकी लेले हमको दे दे मुझको मेरे तमाम साथियों को हमारा काम यही है कि मैं आपकी खामय से बड़ी और कीमती किताब कोई नहीं है जो वैल्यू भारतिया संविधान को मैं देता हूँ और मेरा नेट्वर्ग को यह कुछी धर्म की किताब सी देता है बागी तमाम धर्म की कितावें मेरे लिए बराबर हैं अगर सर्व परी कुछ है कुछ चुन्ने को कभी कहा जाएगा तो भारतिय सम्विधान का मूपर रखेंगे और वो सम्विधान ये कहता है कि मजभ नहीं सिखाता आपस में बैर करना हिंदू-मुस्लिम सिख किस लोग बांते हैं तो मौलाना SAAD और मौलाना कादरी मेरे लिए पूरे इसलाम धर्म नहीं है दो शक्स है जो नाफर्मानी कर रहे ओं जो मीडिया को टार्गेट करना चाहते हैं जो लोगों को बर्गलाना चाहते हैं जो कि मासुम जमात में जो हादरीन आते हैं उनको भड़का ना चाहते हैं, उनकी खामिया गिराना मेरा काम है और रहेगा, आपकी ढहिंकियों से हम डरने वाले कहते ही नहीं है, और आखिर में जाते हैं ते इतनी बात कहूंगा, कि मौलाना कादری आप ने ये श्यमा हम से तो मांग ली, पर मौलाना cessor पर आपके Facebook पर उन से आप माफी माइड़े कि आपने घरतबयानी की देश के मीडिया आंकर और रिपोर्टर्स के बारे में क्योंकि अगर मीडिया और भासकर बाइब भी पी न्यूज का इस बारे मैं स्टेर ले ना चाहूंगा अगर मीडिया और एबीपी न्यूज ने ये मुहीम ने छेड़ी होती कोरोना के खिलाफ हैस्टाइक कोरोना को धोना है तो आज की तारीक में कोरोना पर जंग लड़ते लड़ते बहुत देर हो गई होती इनिशेटिव हमने लिया हमारे चैनल ने लिया मीडिया ने जो काम किया है उसकी तारीफ आज news broadcaster association ने भी किया ने और नबीया ने बाकाइदा अपने बयान में तब्लीगी जमात का नाम लेकर लिखा है कि उसके सवर्थक आकर मीडिया पर बैठते हैं उसके बाद फिर वीडियो बना कर मीडिया को धंकाते हैं मेरा काम किसी ठीशाना आपको मजबूर किया कि आप अपनी गलती माने और घृति का वीडियो नहीं कर ऱी हमारे साथ वालिकि उन तमाम लोगों के साथ आज की तारीक में आपको ते सुनते होंगे देखते होंगे क्योंगे आपने उनको उक्साया है उनको भड़काया है कल विलोग हमारे खिलाफ अगर कुछ करते हैं तो उसके जिम्मेदार मौलाना कादरी आप होंगे और कोई नहीं होगा मौलाना कादरी मौलाना साथ मेरे आपसे कोई जात्ती दुश्मनी नहीं है पर आपकी गलतिया गिनाना मेरा काम है और रहेगा धन्यवाद